जय हिंद बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप लोग? नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार में। आप सभी लोग फटाफट क्लास में जुड़ जाइए क्योंकि क्लास आज की बहुत ही खूबसूरत और सुंदर होने वाली है। ठीक है, तो पहले तो मैं आपसे दो बातें कहना चाहूँगा। पहली बात तो आपकी ये कि यार आज की क्लास जो है वो टोटली आपकी किस चीज़ पे बेस्ड होने वाली है। मतलब आज आपको निश्चित तौर पे मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूँ, ये एक बहुत बड़ा सा सीन होने वाला है। ठीक है, तो पहले आ जाओ <clears throat> बातों को सीखते हैं। ठीक है, ओहो देखो भाई, ये कोई की जो है वो दब रहा है लगातार बेचारा, इसीलिए अपना जान प्राण दे दिया इसने। कोई बात नहीं। हाँ जी, आइए ना सर, बताइए सर, आप लोग कैसे हैं? ऑडियो वीडियो क्वालिटी कैसी जा रही है सर आपको? बहुत बढ़िया सर। चलिए, तो आज की क्लास में अपन लोग शुरू करने वाले एक बेहद ही खूबसूरत और एक बहुत ही सुंदर सा मंजर। इसमें अपन लोग ऑब्वियस सी बात है हम पूरी पूरी बातों पे चर्चा करेंगे ना, तो केवल हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं अपने उन महत्वपूर्ण सवालों को जो आपके पेपर में आते हैं, बल्कि आज हम वो भी क्वेश्चन करेंगे जो यार आ, जा रही है ऑडियो वीडियो, हम, हम आज वो भी क्वेश्चन, बल्कि हम आज वो भी क्वेश्चन करेंगे जो आपके पेपर में आ सकता है, मतलब आने वाला भी है और आ गया, ये दोनों बातों पे चर्चा होगी। थोड़ा सा वीडियो ब्लर हो रहा होगा, उसके लिए मैं क्षमा चाहूंगा, लेकिन अभी सब सही हो चुका है, अभी सब सही हो चुका है। ठीक है, आ जाओ, देख लो भाई। हाँ जी, ऑडियो वीडियो क्वालिटी आपको कैसे जा रही है? आशा है कि बहुत अच्छी जा रही होगी। आ जाओ जल्दी से देखते हैं ये ऑन क्यों नहीं हुआ। हम्म, गुड मॉर्निंग सर, बहुत बढ़िया बप्पा भैया, बहुत अच्छी बात है, गुड गुड वाला मॉर्निंग बेटा जी, आ जाओ। तो पहले एक बात समझ के चलना, आ, पहले एक छोटी सी बात समझ के चलना जो आपके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्लीज थोड़ा सा देखो ये क्या खुल रहा है यार, ये क्या पीडीएफ आप ये डाल दिया है इन लोगों ने। कोई बात नहीं, मैं देखता हूँ। आज की पीडीएफ थी यार, ये पूरा ओपन नहीं हो रही है। चलो कोई बात नहीं, थोड़ा क्षमा चाहेंगे, हल्का सा क्षमा चाहेंगे, बहुत ज़्यादा आज तो क्षमा नहीं चाहेंगे, लेकिन हल्का फुल्का क्षमा चाह लेंगे। हाँ, आज की क्लास बड़ी खूबसूरत और बहुत ही सुंदर होने वाली है। पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा अपना अपना पेन पेपर एकदम त्याग दीजिए और खूबसूरत और सुंदर तरीके से यहाँ पे देखिए। पहली बात हमारी कुछ इस प्रकार की है कि आज के क्लास का सबसे पहला सवाल कुछ इस प्र-, सबसे पहले से नहीं, आज सबसे लास्ट से चलूंगा मैं। जी हाँ, सबसे पहले से नहीं, सबसे लास्ट से चलूंगा मैं। तो जल्दी से इस सवाल को देखिएगा, बहुत ही बढ़िया सवाल है। कहा गया है एक अंडा व्यापारी 21 अंडा बेच के 6 अंडों के बराबर, एक अंडा व्यापारी है और एक अंडा व्यापारी क्या करता है, 21 अंडा बेचता है। कितना अंडा बेचता है जी? 21 अंडा बेचता है। मेरी बातों को एकदम गौर से सुनिएगा। हाँ, कितना अंडा बेचता है जी? 21 अंडा बेचता है। और 21 अंडा बेच के क्या करता है भाई? 21 अंडा बेच के इसको जो 6 अंडों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त होता है। आपको बताना है जो ओवरऑल इसका प्रॉफिट परसेंट होगा वो क्या होगा, फटाफट करके दिखाइए। थोड़ा सा मेरा चेहरा जो है वो हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा, हल्का सा अंधकार में होगा, लेकिन उसको भी मैं बहुत ही रोशनी में डाल देता हूं। फटाफट क्लास में आ जाइए। और मैं बता देना चाहूंगा कि आपकी रेगुलर क्लास हो रही है, आप रेगुलर क्लास में आओ। Point number one. Point number two आपका ये है कि भाई आप लोगों को जो लगातार और रेगुलर क्लास में आना है, और 3 बजे भी एक और क्लास हो रही है प्रॉफिट एंड लॉस की, बड़ी प्यारी क्लास, उसमें भी क्लास में आना है। जल्दी करिएगा, बड़ा ही प्यारा सा सेशन है, जल्दी से करके दिखाओ बच्चा पार्टी, क्विक। क्या लिख रखा है सवाल में वो समझते हैं पहले। अपना अपना पेन पेपर एकदम छोड़ दो, मजा आ जाएगा। हाँ जी, क्या कह रखा है वो समझिए। सबसे पहला पॉइंट आपसे ये समझना है कि यहाँ प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है। पहला पॉइंट यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है, लिख दो प्रॉफिट यानी कि पी। अगर हमें लॉस होगा हम यहाँ आंख बंद करके लिख देंगे ए। यहाँ पे हमें प्रॉफिट हुआ है यानी हमने पी लिख दिया। अच्छा, प्रॉफिट कितने का हुआ है? प्रॉफिट हमें 6 का हुआ है। देखिए साफ साफ लिखा है 6 अंडों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हुआ है। ऐसा कभी भी सवाल आए, किसी भी वक्त आए, पहला स्टेप आपका ये होना चाहिए आपको प्रॉफिट हुआ, हाँ मास्टर प्रॉफिट हुआ है। कितने का प्रॉफिट हुआ है? 6 अंडों के विक्रय मूल्य के बराबर हुआ है, यानी बड़े प्यार से कह सकते हैं कि 6 अंडों का विक्रय मूल्य जो है वो प्रॉफिट है। अगर 6 अंडों का विक्रय मूल्य प्रॉफिट है यानी profit is must be equals to 6। Next point देखिएगा, एक अंडा, सॉरी यहाँ पे जो एक व्यापारी है वो 21 अंडा बेच रहा है, तो 6 को तो आपने प्रॉफिट कहा, आखिर ये 21 क्या है?
देखो अगर प्रॉफिट का रिलेशन जो है वो आपके सेलिंग प्राइस से है, अगर प्रॉफिट का रिलेशन सेलिंग प्राइस से है तो 21 सेलिंग प्राइस होगा, और अगर प्रॉफिट का रिलेशन कॉस्ट प्राइस से है तो 21 कॉस्ट प्राइस होगा। 21 में बेचा 6 का फायदा, खरीदेंगे कितने में? खरीदेंगे 15 में। जी हाँ, लोगों ने कहा लाभ प्रतिशत बताओ, बच्चा बच्चा जानता है प्रॉफिट बराबर परसेंट बराबर प्रॉफिट बटा सीपी गुना 100, यानी आप कहेंगे 6 गुना 15 बटा 100, 600 बटा 15, 15 चौके 60, यानी सवाल का उत्तर 40% है। ये क्या हुआ? ऑप्शन नंबर बी उत्तर हुआ। रवि ऑफिशियल कह रहे सवाल का उत्तर 40%, एग्जैक्ट 40% होगा, एग्जैक्ट 40% होगा। अगला सवाल जल्दी करके दिखाइए, अगला सवाल जल्दी करके दिखाइए, क्विक। बहुत बढ़िया सवाल, अगला सवाल अभी करके दिखाओ क्विक बच्चा। देखिए सर क्या है, एन सेंटीमीटर, एन सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर भुजा वाले दो घन को पिघलाकर एक 35 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर और 13 सेंटीमीटर ऊंचाई वाला घना बनाया जाता है। एन का मान क्या होगा? किसका मान क्या होगा? एन का मान क्या होगा? बड़ा ही प्यारा सवाल है, बहुत ही बढ़िया से सुनना है, आराम से समझना है। पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा, प्लीज आप यहाँ पे देखो क्या लिख रखा है सवाल ने। एक सेकंड यार, क्या लिख रखा है सवाल में उसको थोड़ा सा ध्यान से देखो। सबसे पहले हमारे पास ना एक पहला घन है जिसका हर भुजा एन है, यानी इसका जो आयतन होगा वो एन का क्यूब होगा। आप कहोगे हाँ।
और जो दूसरा घन है उसकी भुजा 20 है, उसका जो आयतन होगा वो 20 का क्यूब होगा। तो सवाल को उत्तर एन का क्यूब प्लस 20 का क्यूब, ठीक है भाई साहब, एन का क्यूब प्लस 20 का क्यूब। ये जो है हम जो तो घन बना रहे हैं ना, वो ऐसे देखो, हम जो क्या कर रहे हैं, हम एक, हम एक घनाभ बना रहे हैं, हम एक घनाभ बना रहे हैं। घनाभ कैसे बना रहे हैं? घनाभ किसको बोलते हैं? क्यूबॉइड को। क्यूबॉइड क्या होता है? क्यूबॉइड एक ऐसा आइटम है जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, मोटाई सब अलग होती है, उसे हम क्यूबॉइड कहते हैं। उदाहरण के तौर पे ये बॉक्स देखना, ये आपका क्यूबॉइड है, इसकी लंबाई अलग है, चौड़ाई अलग है, मोटाई अलग है। लेकिन अगर आपने ऐसे कोई ऐसा कोई अपने बॉक्स ढूंढ लिया जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, मोटाई सब बराबर है, जैसे ये, दैट इज कॉल्ड क्यूब. समझो ये क्या है भाई साहब, ये क्यूब है और ये क्या है, क्यूबॉइड है। तो ऐसे ऐसे हम लोगों ने, ऑब्वियस सी बात है, ऐसे ऐसे हम लोगों ने दो आइटम पकड़े और इन दोनों को पिघला के एक ऐसा आइटम बनाया। अच्छा एक बात बताओ, पहला क्यूब, ऑब्वियस सी बात है, पहला घन का आयतन होगा एन का क्यूब और दूसरे घन का आयतन होगा 20 का क्यूब, और ये बराबर किसके होगा? ये बराबर होगा 35 गुणा 25 गुणा 13 के, 35 गुणा 25 गुणा 13 के। अब यार एक बड़ी प्यारी बात है कि 35 गुणा 25 गुणा 13 क्या होगा, हमें ये निकालना पड़ेगा। उसके अलावा एक पॉइंट और भी है कि यहाँ 20 का क्यूब क्या होता है, 20 का क्यूब होता है 8000, 8 पे ट्रिपल जीरो प्लस। आप अगर थोड़े बुद्धिमान व्यक्ति हैं तो आप एक बात समझ पा रहे होंगे कि पपंचे 25 और 25 तिहाई 75, यानी यहां इकाई अंकों पे 5 होगा, इकाई अंकों पे 5 होगा। अब आपको एक बात अच्छे से पता होना चाहिए, इन तीनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो यूनिट प्लेस पे 5 आएगा। देखो यूनिट प्लेस की जिम्मेवारी यूनिट प्लेस लेता है, जैसे पांच गुणा पांच पच्चीस, पच्चीस गुणा तीन पचहत्तर, पचहत्तर का यूनिट प्लेस क्या है, 5 है। तो यहां का यूनिट प्लेस अगर 5 है तो बट ऑब्वियस सी बात है यहां का भी यूनिट प्लेस जो होगा वो 5 ही होगा, तभी सवाल का उत्तर सही है। अब उसके लिए एन क्यू की वैल्यू क्या होनी चाहिए, देखिए अगर मैं 18 का क्यू करूंगा यूनिट प्लेस पे बिल्कुल भी नहीं 5 आएगा, 8 का क्यू 512 यानी यूनिट प्लेस पे 2 आएगा, ये सवाल का उत्तर नहीं होगा। 1 का क्यूब 1 यूनिट प्लेस पे 1, बिल्कुल सवाल का उत्तर नहीं होगा। 2 का क्यू आ, दो का क्यू 8 यूनिट प्लेस पे 8, बिल्कुल सवाल का उत्तर नहीं होगा। पर 15 का क्यूब यूनिट प्लेस पे 5 देगा और 5 प्लस 0 इकाई अंकों पे 5 बना देगा। तो देखो जहां पे यूनिट प्लेस मैनेज हो रहा वही सवाल का उत्तर। जो बच्चा ये सोच रहा है कि मैं पूरा कैलकुलेट करके सवाल को उत्तर दूंगा, बिल्कुल गलत सोच रहा है। अगला सवाल देखिएगा, बड़ा प्यारा सवाल है, लिखा गया है 14 वर्ष पूर्व पिता और पुत्र की आयु का अनुपात 6 1 है। 14 साल पहले पिता की आयु और पुत्र की आयु का अनुपात क्या है भाई साहब? पिता की आयु और पुत्र की आयु का अनुपात क्या है भाई साहब? छह अनुपात क्या है भाई साहब? छह अनुपात एक है। छह वर्ष बाद पिता और पुत्र की आयु का अनुपात आठ तीन, तो छह साल के बाद पिता और पुत्र की आयु का अनुपात आठ तीन हो गया, आपने कहा ठीक है। अब माता और पुत्र के वर्तमान आयु का अनुपात दस तीन है, तो माता की वर्तमान आयु ज्ञात करें। तो क्या ज्ञात करना है? तो माता की वर्तमान आयु ज्ञात करना। क्या समझ पाए हाँ या ना? क्या आप समझ पाए मेरे प्यारे बच्चे?
मेरे प्यारे बच्चे, क्या आप समझ पाए? हाँ जी, बहुत बढ़िया। अब समझो, पहले तो मैं आपसे ये कहने वाला हूं कि आपको मम्मी का एज बताना, लिखा हुआ है माता जी की वर्तमान आयु क्या है। छह साल बाद पिता और पुत्र की आयु आठ तीन हो जाएगी। चौदह साल पहले क्या थी? छह एक थी। माता की आयु पुत्र की आयु वर्तमान आयु का अनुपात दस तीन है। इसका मतलब साफ साफ है, मम्मी का आयु दस का मल्टीपल और बेटवा का आयु तीन का मल्टीपल। और आप चाह के भी सवाल को उत्तर नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि दस का मल्टीपल ऊपर से लेकर नीचे तक सारा ऑप्शन है, देख सकते लीजिए। हर नंबर यहां दस से कट रहा है सर, हर नंबर यहां दस से कट रहा है। अब आप बहुत प्यार से देख सकते हैं कि आपने क्या समझना है, आपने यहां समझना है कि यहां पे फादर है और यहां सन है। बेटा के पापा की आयु सिक्स एक्स, बेटे की आयु एक्स। बोलो हाँ या ना। छह साल बाद देखो, ये चौदह साल पहले जो है पिता और पुत्र का आयु छह अनुपात एक था। तो भाई साहब छह साल चौदह साल पहले यहाँ पे था छह अनुपात एक, पिता आपका सिक्स एक्स का, पुत्र आपका एक्स का। भाई साहब वर्तमान में इनका उम्र चौदह से बढ़ेगा और छह साल बाद उम्र कितने से बढ़ेगा? छह साल बाद उम्र बीस से बढ़ेगा। छह साल बाद उम्र बीस से बढ़ेगा और यही बराबर किसके? यही बराबर है आठ बटा तीन के। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे छह तिहाई अठारह एक्स और प्लस बीस तिहाई साठ और ये बराबर होगा एट एक्स प्लस एक सौ साठ। अब देखिएगा अठारह एक्स में से एट एक्स गया, ये टेन एक्स हो गया, टेन एक्स की वैल्यू हंड्रेड, एक्स का मान दस हो गया। अब चूंकि एक्स का मान दस है, चूंकि एक्स का मान दस है तो आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पे एक्स का मान दस है, यानी एक्स क्या था? एक्स आपके बेटे की उम्र थी। देखिए एक्स आखिर है क्या, पहले ये समझिए। एक्स जो है वो आपके पुत्र की उम्र है और ये जो एक्स पुत्र की उम्र है वो कब है? वो चौदह साल पहले है। तो जो एक्स बराबर दस आया है यानी कि पुत्र की उम्र दस साल चौदह साल पहले दस आया है, यानी पुत्र की वर्तमान उम्र क्या होगी? तो पुत्र की वर्तमान पुत्र की वर्तमान उम्र होगी दस प्लस चौदह यानी कि चौबीस साल। और आपको पता है कि माता यानी मदर, पुत्र यानी कि बेटा, इन दोनों के बीच बीच में जो एज का रेशियो है वो टेन इज टू थ्री है। तो आप देख सकते हैं कि तीन बराबर चौबीस के, एक बराबर आठ के और दस बराबर अस्सी के, यानी पुत्र की एज क्या हो जाएगी? एटी ईयर, ना इससे कम ना इससे ज्यादा। जी हाँ, पुत्र की एज हो जाएगी एटी ईयर्स, ना इससे कम ना इससे ज्यादा। सवाल नंबर बारह, बारह संख्याओं का औसत चौसठ है, बारह संख्या उन सभी का औसत जो है वो चौसठ है। पांच संख्याओं का औसत अंठावन है, पांच संख्या है उनका औसत अंठावन है। बहुत बढ़िया। बारह संख्या, बारह संख्या का औसत क्या है भाई साहब? बारह संख्या का औसत चौसठ है, पहली पांच संख्या का अंठावन है, अंतिम छह का बताइए, सॉरी अंतिम छह संख्याओं का औसत अड़सठ है, छठवीं संख्या पूछा है। क्या पूछा है? छठवीं संख्या पूछा है। मैं यूनिट प्लेस से कर लूंगा इसको, मैं यूनिट प्लेस से, भाई आपका यूनिट प्लेस से कर लेगा। आपके उत्तर में जितने भी उत्तर दिए हुए हैं ना, ऑप्शन दिए हुए हैं, सारा यूनिट प्लेस सबका अलग है, सबका यूनिट प्लेस अलग है। नहीं भाई साहब मजा नहीं आ रहा है भाई साहब। एक अच्छा भाई साहब, आप लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया भाई साहब, जितने लोग सेशन को देख रहे हैं उतना लाइक कम से कम उससे ज्यादा होना चाहिए सर।
जल्दी करिएगा सर। बारह का कह रहा है सत्तर, देख लेते हैं क्या सही है। देखो कुछ तो कुछ तो सही होगा ना, सारा का सारा तो सही नहीं होगा। क्या लिख रखा समझो, लिखा हुआ है बारह संख्याओं का औसत चौसठ है, यानी बारह संख्याओं का औसत चौसठ, यानी आप कहेंगे कि ओवरऑल एवरेज जो आपका है वो सिक्सटी फोर है। इसमें से पहली पांच संख्या का औसत आपको घटाना है। अब पहली पांच संख्या का औसत घटाना यानी पांच गुना अंठावन। अंतिम छह संख्या का औसत घटाना, अंतिम छह संख्या का औसत घटाना छह गुना अड़सठ। देखिए भाई साहब, बारह संख्याओं का औसत चौसठ है तो पहली ऑब्वियस सी बात है बारह संख्याओं का औसत चौसठ है तो सभी का योग बारह गुना चौसठ होगा। उनमें से पहले पांच का जो औसत है वो अंठावन है, पहले पांच का औसत अंठावन है तो सभी का योग पांच गुना अंठावन होगा। और अंतिम छह का औसत अड़सठ है तो अंतिम छह का औसत अड़सठ है तो ये छह गुना अड़सठ होगा। अब देखिएगा ये हो जाता है चार दूना आठ, ये आठ पंचे चालीस का जीरो और आठ छह के अड़तालीस का आठ है कि नहीं। देखिए यहाँ का यूनिट प्लेस तो आपका आठ है, यहाँ का यूनिट प्लेस जीरो और यहाँ का यूनिट प्लेस आठ। अगर बारह संख्याओं में से पांच और छह ग्यारह संख्याओं को हटाओगे तो बारहवीं संख्या मिलेगी। आठ माइनस जीरो माइनस आठ, यानी वही सवाल का उत्तर है जिसके यूनिट प्लेस पे जीरो होगा, वही सवाल का उत्तर है जिसके यूनिट प्लेस के पे जीरो होगा। सवाल का उत्तर क्या होगा? यूनिट प्लेस पे जीरो कंटेंट करने वाला केवल और केवल ऑप्शन नंबर कौन? ऑप्शन नंबर सी है। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल सवाल नंबर ग्यारह। जब किताब का मूल्य बीस परसेंट घटा दिया गया तो बिक्री बीस परसेंट बढ़ गई। जब किताब का मूल्य बीस परसेंट से बढ़ाया तो बिक्री बीस परसेंट से बढ़ गई। तो भाई साहब दुकान का दुकान का इनकम यानी बिक्री पे प्रभाव। देखिए जो भी दुकान का इनकम है ना वो बुक की प्राइस पे निर्भर करता है गुना बुक की सेल पे निर्भर करता है। एक बुक का प्राइस क्या और कितनी किताबें आप बेच पा रहे हैं। सर एक किताब कितने की मिलती है और कितनी किताब आप बेच पा रहे हैं, that is called income. Income क्या है? Income is must be equals to price into what? Price into selling. जो प्राइस आपका है और जो सेलिंग आपका है वो अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपका जो किताब का मूल्य है वो बीस परसेंट से घट गया। आपने कहा हाँ किताब का मूल्य बीस परसेंट से घट गया और उसकी बिक्री जो है वो बीस परसेंट से बढ़ गई। हाँ ये बीस परसेंट से बढ़ गई है। ओवरऑल चेंज होगा बीस प्लस माइनस बीस और प्लस बीस गुणा माइनस बीस भागा सौ। सवाल का उत्तर माइनस चार परसेंट यानी चार परसेंट से क्या आ गई है? कमी आ गई, ऑप्शन नंबर बी। चार परसेंट से कमी आ गई, ऑप्शन नंबर बी। ग्यारह का बी, ग्यारह का क्या होगा? ग्यारह का बी। अब देख लीजिए अगला सवाल, सवाल नंबर दस। एक वृत्त में एक्स सॉरी एक वृत्त में जो वाई एक्स है वो वृत्त का व्यास है और लिखा हुआ है साफ साफ है वाई जेड व्यास के समान पक्ष में इस प्रकार है कि कोण W Y Z W Z Y अंठानवे डिग्री का है, तो कोण एक्स डब्ल्यू वाई की वैल्यू बताओ जल्दी।
हाँ जी, चार परसेंट लॉस सही है सर। जल्दी। रावण भाई कह रहे सवाल का उत्तर आठ। बहुत बढ़िया, आठ, आठ डिग्री। देख भाई आठ डिग्री कैसे हुआ, रावण भी आठ कह रहे, बप्पा भाई ये भी आठ कह रहे। देख तो कैसे बनाना है। सबसे पहले आपको एक सर्कल बना लेना, you have to make it. एक सबसे पहले एक सर्कल बना लिया, हाँ सर सर्कल बना लिया। नेक्स्ट स्टेप देखिएगा, इस सर्कल का जो व्यास है, इस सर्कल का कोई ना कोई केंद्र होगा। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सर्कल का ये केंद्र है, आपने कहा हाँ। अब इसका व्यास जो है वो डब्ल्यू एक्स है, ये व्यास है, ये आपका डब्ल्यू है, ये आपका एक्स है। अब इसी के एक ही तरफ दो बिंदु हैं, एक आपका वाई है और एक जेड है। ये आपका वाई है और ये आपका जेड है। आपने कहा हाँ। अब ऐसा है कि इस प्रकार ये बैठे हुए हैं ना कि कोण डब्ल्यू जेड और वाई 98 डिग्री का है। देखिए डब्ल्यू जेड और वाई 98 डिग्री का, अगर आप ऐसे मिलाएंगे भी ना डब्ल्यू जेड और वाई, एक सेकंड, डब्ल्यू जेड और वाई, ये 98 डिग्री का नहीं लग रहा है, ये 98 रह भी नहीं सकता, हो भी नहीं सकता। अंठानवे का मतलब 90 से फैल जाना, वो तभी पॉसिबल है जब जेड इस तरफ हो। जब कहां हो? जब जेड इस तरफ हो, एक सेकंड यार, जब जेड इस तरफ हो और वाई इस तरफ हो, ये पॉसिबल होगा। देखोगे ऐसे मिलाओगे, ऐसे मिलाओगे, ये अंठानवे एक, एक, अरे यार, ये और ये, ये अंठानवे डिग्री हो जाएगा। आपने कहा हाँ, हाँ सर 98 डिग्री होगा। सर अगर आप इसको ऐसे मिला देखो, ये पूरा का पूरा कितना डिग्री होगा सर, ये नब्बे अंठानवे डिग्री है। और एक बात समझो सर, ये पूरा का पूरा 90 डिग्री आएगा। आप कहेंगे हाँ। और आपको एक बात पता है कि अगर आपने इस लाइन को मिला दिया तो यहां तक ये 90 डिग्री होगा। अगर ये 90 डिग्री तो ये आपका 8 डिग्री हो गया। अब आपसे पूछा गया है कौन एक्स डब्ल्यू और वाई, एक्स डब्ल्यू वाई पूछा है आपसे, ठीक है भाई साहब। आप गलती से भी 8 डिग्री कह रहे हैं ना, 8 डिग्री 8 डिग्री 8 डिग्री, ये पॉसिबल है कि नहीं वो समझिए पहले। पहले तो एक बात, पहले एक बात आराम से समझ लो, पहले कुछ बातें बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत तरीके से मैं आपसे कह रहा हूं, वो प्लीज समझ लीजिए, समझने लायक बात है। पहले तो आप ये समझ के समझ सकते हैं मेरे बात, समझ समझ के समझ के समझो, समझ समझ के जो ना समझे वो मेरे समझ में ना समझे। आइए, पहले तो आप एक बात ये समझ सकते हैं मेरे प्यारे मित्र कि ये वाला 8 डिग्री होगा। आप कहेंगे हाँ बिल्कुल 8 डिग्री होगा।
अब एक बात और भी समझ सकते हैं, अगर मैं इसको मिला दूं तो एक चक्रीय चतुर्भुज होगा, आप कहेंगे हाँ चक्रीय चतुर्भुज होगा। अब आप एक बात और समझ सकते हैं, बोले क्या समझ सकते हैं सर? एक बात और समझने लायक क्या है? तो देखो समझने लायक एक बात और आपके समक्ष ये निकल के आती है कि देखिए अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है, आपने कहा हाँ, ये 98 डिग्री आपने कहा हाँ, और आपको चाहिए एक्स डब्ल्यू और वाई, ये वाला कोण चाहिए, ये वाला कोण चाहिए आपको, आपने कहा हाँ सर ये वाला कोण चाहिए। आखिर वो कोण कितने डिग्री का होगा ये बताना है। उससे पहले मैं आपको बता दूं ये कोण तो नब्बे डिग्री का होगा, आप कहेंगे हाँ सर। एक बात बताओ ये पूरा कोण कितने डिग्री का है? 98 डिग्री का है। आपको पता है ना चक्रीय चतुर्भुज का आमने सामने का कोण कितने डिग्री का होता है? 180 डिग्री का होता है। अगर ये 98 डिग्री है तो ये 72 डिग्री होगा, और चूंकि अगर ये 72 डिग्री है तो इसको 18 डिग्री होना पड़ेगा, तभी तो जाके 90 बना पाएगा ना। सवाल का उत्तर 18 डिग्री यानी ऑप्शन नंबर डी है। ठीक है भाई, आ जाओ। 8 डिग्री नहीं होगा, 18 डिग्री सवाल का उत्तर होगा। कैसे हुआ वो फिर से समझ लो। हम लोगों ने क्या किया, एक बार फिर से समझ लो, एक बार फिर से समझ लो, एक बार फिर से फिगर बना देता हूं। सर ये आपका डब्ल्यू, ये आपका एक्स है सर, ये आपका डब्ल्यू है सर, ये एक्स है सर, ये आपका व्यास है सर, इसको आपने सर जेड कहा सर, इसको आपने वाई कहा सर, यो यो ऐसे मिला दिया सर, ये 98 हो गया। अगर आप इसको नीचे भी मिलाएंगे, ये अगर अंठानवे डिग्री का है तो एक बात याद रख लीजिए, ये सामने वाला 72 डिग्री का होगा। पूछो क्यों? क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज, एक बात याद रख लो, चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने का कोण 180 डिग्री का होता है। तो भाई साहब ये 98 है तो ये 72 हो जाएगा। अगर ये 72 करो, 72 नहीं बिरासी degree sir, sorry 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 sorry, 72 नहीं सर, क्षमा चाहेंगे, बिरासी डिग्री, उस हिसाब से 8 ही डिग्री होगा, 8 डिग्री होगा, 8 डिग्री, 72 डिग्री ना 8 ही डिग्री उत्तर होगा। समझो मेरी बात को, समझो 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 समझो। ये कितने डिग्री का हो गया? ये आपका बहत्तर, बिरासी डिग्री का हो गया। अब आपको अच्छे से पता है आपको ये वाला कोण निकालना है, बिल्कुल ये वाला कोण निकालना है। ये बिरासी डिग्री है, ये कोण आपको निकालना है, आपको पता है ये 90 डिग्री होगा। पूछो क्यों? अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है, ये दो, दो पॉइंट है ना, ये दोनों पॉइंट जहां पे भी मिलेगा वो 90 डिग्री कोण बनाएगा। तो ये दोनों पॉइंट यहां पे मिला, ये 90 बना, 90 बिरासी हुआ तो ये बना कितना? 8 डिग्री। ऑप्शन नंबर कौन? ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, हमसे थोड़ा लिखने में मिस्टेक हो गया, हम 72 वहां पे गलती से लिख दिए थे। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है सर। आप लोगों में से बहुत लोगों ने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है सर, आप लोगों ने बहुत लोगों ने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया, प्लीज लाइक कर दीजिए सभी लोग। देखिए सर सेक थीटा की वैल्यू दिया है, सेक थीटा आपका होता है एच बाई बी, जहां हाइपोटेनस आपका 13 है, बेस आपका क्या है भाई साहब, बेस आपका 5 है, तो परपेंडिकुलर को तो 12 होना ही पड़ेगा। देखिए सर एग्जैक्ट आपको पता होगा एक ट्रिपलेट होता है 12 5 और 13 का, और अगर आपको नहीं पता तो पता होना चाहिए पी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर बराबर होता है एच के स्क्वायर के, यानी आप कह सकते हैं कि पी बराबर होगा under root H square minus B square.
यानी आप कह सकते हैं हाइपोटेनस यानी कि तेरह का स्क्वायर 169 में आपको बेस यानी पांच का स्क्वायर 25 को घटाना है, तो 169 में से 25 जाएगा 144 होगा, और अंडर रूट 144 का मतलब सवाल का उत्तर 12 हो जाएगा। यहाँ पे परपेंडिकुलर 12 लिखा हुआ है। दो गुणा साइन थीटा यानी दो गुणा पी बाई एच माइनस तीन गुणा कॉस थीटा यानी तीन गुणा बी बाई एच बटा चार गुणा sine theta four by P four P और नौ गुना कॉस थीटा यानी कि नाइन बी बन गया। सर साइन थीटा का मतलब P by H, cos theta B by H, sine theta P by H, cos theta B by H. अब जहां जहां एच है सबको काट दो, जहां जहां एच है सबको काट दो। अब उसके बाद क्या बचेगा, two P minus three B upon two four P minus nine B. P के जगह क्या पुट करोगे, पी के जगह पुट करोगे बारह, बारह दूना चौबीस माइनस भाई साहब पांच तिहाई पंद्रह, बटा क्या है भाई साहब, बटा आपका बारह चौके अड़तालीस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस नौ पंचे पैंतालीस, ये आपका डिवाइडेड बाई तीन हो जाएगा। अब यहाँ चौबीस में से यहाँ पे पंद्रह चला गया, यानी पांच चार नौ, नौ बटा तीन सवाल का उत्तर तीन, नौ बटा तीन सवाल का उत्तर तीन। ऑब्वियस ही बात है, ऑप्शन नंबर कौन, option number C, option number कौन, option number C, option number कौन, ऑप्शन नंबर सी। बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखिएगा, एक दुकानदार ने एक टैंक बेचा और टैंक को अंकित मूल्य पर साठ परसेंट की छूट दी, लेकिन उसे दस परसेंट की हानि हुई। अब भाई ऐसा है कि एक दुकानदार ने एक टैंक बेचा है और टैंक के अंकित मूल्य पे साठ परसेंट की छूट दी है, लेकिन दस परसेंट की हानि हुई है। अब टैंक का अंकित मूल्य पे बेचता तो कितने का लाभ होता? बहुत बढ़िया सवाल है। देखिए सर मैं आपको बताना चाहूंगा, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मेरी एक और क्लास चल रही है प्रॉफिट एंड लॉस की। देखिए सर मेरी एक और क्लास चल रही है प्रॉफिट एंड लॉस की, कौन से चैनल पे? एसएससी के चैनल पे। सर एसएससी के मेन एसएससी के चैनल पे चल रही है और SSC coaching by Oliveboard पे कितने बजे चल रही है? तीन बजे चल रही है। आप लोग अवश्य इस इसे ज्वाइन करिएगा, ठीक है सर। पहला पॉइंट। दूसरा, अगर आप ना साठ परसेंट, देखिए एक बात समझिएगा, लिखा हुआ है कि एक दुकानदार टैंक को अंकित मूल्य पर अंकित मूल्य पर साठ परसेंट की छूट देता है तो उसे दस परसेंट की हानि होती है। अगर वो अंकित मूल्य में बेचता तो कितने का लाभ होता? देखिए इसके लिए आपको सीपी और एमपी का रेशियो चाहिए। जो एमपी होता है वो हंड्रेड माइनस लॉस या हंड्रेड प्लस प्रॉफिट होता है। अगर लॉस होगा तो लॉस घटा देना, प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट जोड़ देना। आपने कहा ठीक है। अगला लॉ, अगर आपको सीपी चाहिए तो हंड्रेड माइनस डिस्काउंट होता है, तो देखोगे साठ परसेंट का डिस्काउंट यानी कि चालीस और भाई दस परसेंट का लॉस यानी कि नब्बे, रेशियो फोर इस टू नाइन का, खरीदा फोर में बेचा नौ में, फायदा कितने का? फायदा पांच का, पांच बटा चार गुना सौ, यानी भाई सब सवाल का उत्तर हो जाएगा एक सौ पच्चीस परसेंट ऑप्शन नंबर ए, एक सौ पच्चीस परसेंट ऑप्शन नंबर कौन? ऑप्शन नंबर ए। भाई बहुत लोगों ने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है, भाई बहुत लोगों ने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया, प्लीज लाइक कर दो यार। ए सर सेशन को लाइक कर दीजिए ना सर। हाँ सर बोलिए सर, और किसी का उत्तर आया मालिक?
खान भैया कह रहे हैं अच्छा अच्छा एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस परसेंट सही तो है। ईद मुबारक, बहुत बहुत ईद आपको भी मुबारक खान भाई जी, आपको भी ईद मुबारक। लेकिन आपको मैंने क्या बोला, मैंने आपको बोला कि आपको कितने बजे आना है, दोपहर तीन बजे आना। कौन कौन आ रहा है दोपहर तीन बजे? तीन बजे की हाजिरी लगाना। जी हाँ, ऑब्वियस सी बात है। निशांत, निशांत सर की आर्मी कहाँ है आप लोग? तीन बजे की हाजिरी लगाने आ रहे हैं आप लोग? अरे सेशन पे लाइक कम से कम तो टेन प्लस हो जाना चाहिए यार, टेन प्लस की वॉचिंग है यहाँ पे। आ जाओ। अनिल किसी काम को ग्यारह दिन में कर सकता है और मिली उसी काम को तैंतीस दिन में कर सकती है। ओहो, रीजनिंग की भी क्लास शुरू हो गई है, तो आप लोगों से मैं क्षमा चाहूंगा कि मैं थोड़ा सा ज्यादा खींच गया, इसके लिए मैं क्षमा चाहूंगा। और ये क्वेश्चन मैं होमवर्क देना चाहूंगा, ये question as a homework treat करते हुए आप क्लास को अवश्य से अवश्य आ जाइएगा सभी लोग। सभी लोगों से मैं कहना चाहूंगा आज के लिए इतना ही रखते हैं ना, और मिलते हैं नेक्स्ट डे यानी कि कल, तो और आगे ज्यादा चर्चा करेंगे। प्लीज सभी लोग समय से पहुंच जाइएगा क्लास में, बहुत ही खूबसूरत सी क्लास चलने वाली है और ये केवल और केवल आपके लिए है, ठीक है? किसके लिए? केवल और केवल आपके लिए। तो चलें आज रहने दे इतने पे ही। Thank you बच्चा।